हमारे पास भी आजकल जिसको साइंटिफिक दृष्टि कहते हैं, वो दृष्टि थी, उसके आधार पर हम चले। हमारी व्यवस्थाएँ तहस नहस हो गई सारी, हमारी ज्ञान की परंपरा खंडित हो गई। आक्रमणों के कारण हम बहुत अस्थिर बन गए और अपने आक्रमण को पक्का करने के लिए इसकी स्मृति भी हमारे मन से विदेशी शासकों ने मिटा दी। इसलिए आज की हालत है। हम अगर याद करें, हम अगर अन्वेषण करें तो हमारे पास भी क्या-क्या है और आज वो कितना उपयुक्त है। कई दुनिया के सामने की समस्या है, उनके पास दूसरा हल नहीं है, वो हमारे पास है। दुनिया अधिकारवादी है, इसलिए वो हम तक ये बातें आज भी आने नहीं देती। ऐसा होता है, ऐसी ताकतें हैं। कुछ हमारे पास पहले से है, हम भूले नहीं थे, उसको भी वो अप्रोप्रिएट, जैसे योग है, अब योग सारी सारी दुनिया में गूंज रहा है, लेकिन अब कुछ लोग कह रहे हैं कि वो योगा यानी क्या, वो अलग बात है वो, अथवा योग का जन्म हमारे ही यहाँ हुआ है, तो योग के लिए पेटेंट एप्लीकेशन भी दूसरे देश का हुआ था। ये पेटेंट क्या जंजाल है भाई? ज्ञान पर किसी का अधिकार होता है क्या? ज्ञान तो जिज्ञासु को देने के लिए होता है, जिज्ञासु और ठीक बुद्धि वाला, गलत आदमी के हाथ में ज्ञान नहीं देना, राक्षसों के हाथ में नहीं देना। लेकिन सज्जनों में जो जानना चाहते हैं या सज्जनों के जानने से दुनिया को उसका उपयोग है, तो वो ज्ञान देना ही देना है। उसका पेटेंट क्या होता है, किसने क्या खोजा, अरे वो जितना उपयुक्त है उतना सबके पास पहुंचे।